तू अपनी खूबियाँ ढूंढ मेरे भाई, क्योंकि कमियाँ निकालने वाली ये पूरी दुनिया है। और रखना ही है पैर तो आगे रखो, क्योंकि पीछे खींचने वाली यानी टांग खींचने वाली ये पूरी दुनिया है। आपने देखा होगा, अगर आप लाख अच्छाई कर दो, एक छोटी सी बुराई कहीं नजर आई ना, लोग उसी पे उंगली उठाएँगे। इसके पहले मैं एक अभी क्लास पढ़ाया था विंटर बैच का पहला पार्ट, जिसको लगभग आठ लाख लोगों ने देखा है, आठ लाख लोगों ने। उसमें से समथिंग पाँच लाख लोगों ने ये नोटिस किया होगा कि मैंने एक जगह तीन दो पाँच जोड़ना था, जोड़ने जगह घटा दिया था, और लोगों ने खूब कमेंट किया, और उन्हीं के कमेंट के नतीजे से वीडियो वायरल हुआ, क्योंकि लोगों ने रिएक्शन दिया, यूट्यूब को लगा बड़ा अच्छा चीज़ है ये, है ना। तो गलती कहीं कहीं जरूरी होती है, जबकि कोई बहुत बड़ी गलती थी नहीं। कक्षा पाँच के बच्चे को भी पता है कि जोड़ना था घटाए हैं, लेकिन उस वीडियो में मैंने पैंतालीस क्वेश्चन समथिंग कराए होंगे अच्छे, उसके बारे में कोई एक बार नहीं बोला कि बड़ा अच्छा था। तो कहीं कहीं मेरे लिए सब कुछ अच्छा होता है। आइए 54 नंबर पे बात करते हैं, चौवन नंबर। आप पढ़ रहे थे एवरेज औसत, ये सारी चीजें आपने पिछली क्लास में पढ़ लिया है, है ना, कोई दिक्कत ना किसी को, मस्त जबरदस्त। चलो तो आज एक नया टाइप का होगा, सेकंड टाइप। ये फर्स्ट टाइप आप पिछली क्लास में पढ़े हो, जो बच्चे ने 54 के पहले 53 देखा उनको पता है। आज हमें ये पढ़ना है जो दिख रहा है आपको, एवरेज औसत चल रहा है, और हम कुछ व्यवहारिक ऐसे एग्जाम्पल्स करवा रहे हैं अभी जिससे आपके दिमाग में घुस सके ये चीजें, है ना। कह रहा मोनू की बाइक तीन लीटर पेट्रोल में 120 किलोमीटर चलती है, तो एक लीटर पेट्रोल में औसत कितने किलोमीटर चलती है? देखो मतलब ये है कि मोनू भैया नई नई एक बाइक लिया है, हाँ, और वो तीन लीटर पेट्रोल भराया और 120 किलोमीटर गई। तो अब मोनू ये जानना चाहता है कि हमारी जो नई की बाइकिया है ना, ये कितने का एवरेज देती है। आपने इस बात को जरूर नोटिस किया होगा, लोग चर्चा करते हैं कोई नई गाड़ी आती है, भैया कितने का एवरेज देता है वो? अच्छा, हाईवे पे साठ के, गाँव वाँव में बाजार वाजार में पैंतालीस चालीस। इसका मतलब जानते हो काहे को? क्योंकि जितनी ज़्यादा आप ब्रेक लगाते हो, जितनी ज़्यादा आप उसको इंजन को लोड देते हो, क्या बोलते हैं उसे, एक्सीलेटर क्लच, इन सब एक्टिविटी में पेट्रोल ज़्यादा फूकता है, ठीक है। जब हम हाईवे पर ड्राइविंग करते हैं, चाहे वो छोटी गाड़ी हो बड़ी गाड़ी हो, तो उस पर लोड नहीं पड़ता है, क्योंकि अगर उस समय तुम इंजन बंद भी कर दो हाई स्पीड में तो भी बहुत दूर ढंग के चली जाएगी, है ना। तो ऐसी कंडीशन में तेल कम जलता है, इंजन पे लोड कम पड़ता है। एक चीज़ और बताऊं मैं, बड़ी बात मैंने नोटिस किया पर्सनली, अगर आपके वाहन पे लोड ज़्यादा है, मान लीजिए एक बाइक है छोटी सी, उस पर आप तीन लोग बैठे हो, तो एवरेज कम देगी। अगर आप अकेले जाओगे तो एवरेज ज़्यादा देगी, समझ रहे हो। एक जो गाड़ी कमर्शियल वगैरह होती है, अगर वो खाली चलती हैं तो कम एवरेज, मतलब ज़्यादा एवरेज देती हैं। लोड रहता है बहुत ज़्यादा तो ज़्यादा कम एवरेज देती है। इंजन ज़्यादा लोड खाता है मतलब ज़्यादा जलता पेट्रोल। मैं मैंने बाइक में तो अनुभव किया है, बड़ी गाड़ी मुझे अनुभव नहीं, लेकिन हाँ रियलिटी होता है, क्योंकि लोड पड़ता है तो उस पर ताकत ज़्यादा लगती है और फिर पेट्रोल जलता है। चलें, ये जरूरी चीजें हैं, आनी चाहिए, लाइफ से संबंधित है ना, ganit ही जिंदगी है, जिंदगी ही ganit है। तो कैसे निकालोगे? इसमें एक एक नियम जैसे लगाओगे, लेकिन हमें निकालना औसत। हम लिखेंगे चूंकि तीन लीटर पेट्रोल में गाड़ी जाती है कितना, 120। ए भैया ये तो सब गोबर हो रहा है। तीन लीटर पेट्रोल में कितना, ये पे मतलब पेट्रोल 120 किलोमीटर ना, इसलिए एक लीटर में कितना, एक लीटर में भैया कितना, 120 बटा तीन यानी 40। सो एक लीटर पेट्रोल में 40 किलोमीटर, यानी जो मोनू की बाइक है ना वो 40 का एवरेज दे रही है। कितने का? 40 का। देखो बहुत से बच्चे कमेंट में मार तूफान मचा रखे हैं, मैंने त्यागपत्र दे दिया कमेंट पढ़ने से, मैं अपने आप को बहुत पीछे खींच ले आया कमेंट के चक्कर में तुम्हारे, सही बता रहा हूं। कंटेंट की क्वालिटी गंदा गंधा जाती है अगर कमेंट पढ़ो क्लास में, ठीक है। कमेंट लास्ट में होता है या कमेंट के लिए मैं अलग से सेशन करता हूं। पढ़ने वाले सीरियस बंदे हो तो पढ़ाई करो, कमेंट पढ़ाने आए थे तो तुरंत भाग जाओ, तुरंत भाग जाओ, दोबारा मत आना। अगर सीरियस सीखने आए हो तो फिर आपका स्वागत। चलो बाइक तो जान गए भैया। अब देखो अनामिका की कार, इसीलिए कहता हूं लड़कों पढ़ लो, नहीं तुम बाइक से ही चलोगे और जिसके पीछे तुम लगे हो उसे तो कार गिफ्ट में भी मिल जाएगी, और पढ़ लेगी तो अच्छी बात ही है। अधिकतर एक लड़की अगर पढ़ती है तो उसके पीछे दो परिवार आगे बढ़ता है, मालूम है, ऐसा कहा जाता है ना। लेकिन आजकल चीज़ें काफ़ी बदल जा रही हैं, उन पे हम नहीं जाएंगे। आइए पॉइंट पे चलते हैं, क्वेश्चन पे। अभी हाल ही की एक न्यूज है, मेरे बिना बोले रहा नहीं जाता क्योंकि मैं काफ़ी मैन को सपोर्ट करता हूं, क्योंकि पुरुषों के लिए कोई कानून नहीं इस देश में, काफ़ी बेचारे पीड़ित हैं, तो मेरे पास बहुत सारे ऐसे लोग हैं। अभी यूपी की एक घटना है, महाराजगंज की। प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत पैसा मिला, फर्स्ट किस्त मिली, उसमें 11 महिलाएं अपने प्रेमियों के साथ भाग गई, प्रेमी को छोड़, पति को छोड़ के। अरे गूगल पे सर्च कर लेना, आज जब तुम वीडियो देख रहे हो तब भी मिल जाएगा कि प्रधानमंत्री आवास योजना का पैसा लेकर भाग गई पत्नियां, इतना लिखोगे मिल जाएगा। तो काहे को बोला मैंने, पता नहीं, तुम्हें जानकारी होनी चाहिए, अच्छी न्यूज है। चलो, अनामिका की कार पांच लीटर पेट्रोल में उसके स्कूल से घर तक जाती है और आती है। याद रखना कितना लीटर, पांच लीटर में एक लीटर पेट्रोल बच जाता है, यानी घर से स्कूल क्या करती है, जाती भी है और आती भी है, फिर भी एक लीटर पेट्रोल बच जाता है। कह रहा है यदि घर से स्कूल की दूरी 40 किलोमीटर है तो कार एक लीटर पेट्रोल में औसत कितनी दूरी तय कर रही है। भैया पहले तो यह देखो कि स्कूल और घर की दूरी 40 किलोमीटर है, इसका मतलब वो हम हल करेंगे कितना, आ, कुल तय दूरी तो भाई देखो 40 किलोमीटर की दूरी है घर और स्कूल के बीच में, और गाड़ी जा रही है फिर लौट के आ रही है। इसका मतलब 40 दूना अस्सी, कितना चल रही है? 80 किलोमीटर गाड़ी चल रही है। कितने में? पांच लीटर में नहीं चलती है, चार लीटर में। क्यों? क्योंकि एक लीटर तो बच जा रहा है ना, तो चार लीटर में 80 किलोमीटर गाड़ी जा रही है। तो आप यहां लिखोगे चूंकि चार लीटर में कार चल रही या जा रही, ठीक है, बेसिक पढ़ रहे हैं इसलिए पूरी कहानी लिखा रहा हूं, बराबर कितना? 80 किलोमीटर, इसलिए एक लीटर में जाएगी, जा रही नहीं, ठीक है, एक लीटर में जाएगी कितना? अस्सी बटा चार, मतलब भाई साहब बीस किलोमीटर। कितना? बीस किलोमीटर। समझ में आया? और बीस किलोमीटर का एवरेज अगर कार दे रही तो बहुत बड़ी बात है, है ना? समझ रहे हो मेरी बात कि नहीं सभी लोग? मस्त जबरदस्त बिंदास चल रहा है, चलो ठीक है। अच्छा आ, अगर पांचों लीटर खत्म कर दी होती मैडम तो कहां तक जाती? पता नहीं। स्कूल से घर जाना था, घर से स्कूल, यहाँ पे यही लिखा है। एक लीटर बचा है, एक लीटर में कितना जाएगी? इसका मतलब अभी फिर से अगर स्कूल के लिए जाएंगी ये तो आधी दूरी चली जाएगी, वहीं फिर बंद हो जाएगी, है ना? अच्छा मुझे ये बताओ, अगर मैं कहूं क्या कि इनकी कार जो है इस कंडीशन पे थी, अगर अभी मैं ये बोलूं कि इनको एक बार फिर से स्कूल से घर आना जाना हो तो अभी कितने लीटर पेट्रोल की जरूरत होगी, बताओ। चलो ये जो जहां कहानी एंड हुई यहीं खत्म कर दो इसको, एक नई बात सुनो, मुझे बताओ, जवाब दो कमेंट में कि अगर इनको फिर से स्कूल से घर आना जाना हो एक बार अभी और एक चक्कर लगाना हो तो कितने लीटर पेट्रोल और चाहिए। देखिए बहुत से बच्चों ने बताया, बहुत से बच्चे तो भैया बोल नहीं रहे, शर्मा रहे हैं, कुछ लोग तो चैटिंग में मस्त हैं, जबरदस्त बिंदास। अच्छा है, कोई बात नहीं, कर लो जो तुम्हारा मन करे सब कर लो, तुम कमेंट में आग लगा दो, मैं नहीं देखूंगा। चलो बात क्या है कि ये सवाल तो पूरा हो गया। एक नया सवाल मैंने किया कि अगर मैडम को एक बार फिर से स्कूल से जा करके घर तक आना हो तो अभी और कितना लीटर पेट्रोल चाहिए। तो देखो पहली बात तो इनको चार लीटर पेट्रोल में कार कितनी जा रही है, अस्सी किलोमीटर, और इतने में इनका काम हो जा रहा है क्योंकि इनके स्कूल से घर की दूरी चालीस किलोमीटर है, एक बार जाने आने में अस्सी किलोमीटर दूरी तय होती है, तो चार लीटर में अस्सी किलोमीटर जा रही है, यानी इनको पेट्रोल कितना चाहिए था भैया? इनको पेट्रोल चाहिए चार लीटर, और इनके गाड़ी में अभी एक लीटर बचा है, सो इन्हें कितना चाहिए अभी? तीन लीटर और चाहिए। ये तो ओरल क्वेश्चन था, कोई लेखिक वाला था नहीं, है ना मजेदार। चलो अगला सवाल पे चल मेरे भैया। तीन बटा आठ का मतलब जानते हो? औसत का आठवां क्वेश्चन, और इस सीरीज का जो देख रहे हो आज चौवन वाले का तीसरा सवाल बताओ। चलो गुड, जबरदस्त, बिंदास, मस्त।
कह रहा है कि शुभम ने अपनी बाइक में पांच सौ रुपए का पेट्रोल भरवाया। भैया पेट्रोल आजकल इतना महंगा है ना कि कभी कभी मन करता है पांच रुपए का भरवा लो, लेकिन पांच रुपए में तो ऐसे हाथ में लेके ऐसे से छिड़क देता है, लो जा। शुभम ने अपनी बाइक में क्या किया, पांच रुपए का नहीं, अरे सॉरी पांच सौ रुपए का पेट्रोल भरवाया और फिर आगे क्या किया, जिसमें वो अपने घर से स्कूल 120 किलोमीटर, मैंने ऐसे लिख दिया था, हो सकता है बड़ा बड़ के स्कूल में जाता हो दूरी, हाँ गया तथा स्कूल से फिर घर आया 120 किलोमीटर, और फिर घर से मार्केट गया और पेट्रोल खत्म हो गया। कह रहा है ये बताइए कि एक आ, किलोमीटर की दूरी में कितना रुपए का औसतन तेल खर्च हुआ। थोड़ा सा अलग है, है तो औसत पे ही आधारित, थोड़ा सा अलग है। देखो पहले पूरी कहानी समझते हैं। यहां पर बात हो रही घर से स्कूल और स्कूल से घर, ऐसे। पहले हमारे क्लास में ना कुछ बच्चा इसको सुकूल बोलते थे, सुकूल, तो सुकूल नहीं स्कूल, ठीक है। स्कूल से घर, घर से स्कूल, कितना का भैया, ये बच्चा 120 गया और 120 आया, सो टोटल दूरी कितना तय किया, 240 किलोमीटर। कितना, 240 किलोमीटर। अब क्या कह रहा है आगे, पेट्रोल भरवाया था 500 रुपया का, हाँ कितने का, 500 रुपया का। कह रहा है कि फिर घर से मार्केट गया और पेट्रोल खत्म हो गया, तो ये बताइए एक किलोमीटर की दूरी में कितने रुपए का तेल खत्म हुआ। हे भैया पहले तो हमें यह तो पता हुआ है कि आखिर के घर से मार्केटिया कितना दूरी रही, नहीं तो कैसे जानेंगे यार। आखिर ये तो हमें पता चले कि, कि कुल कितना दूरी चली गाड़ी तब बंद हुआ ना। ये सवाल वह पूरा नहीं है, सवाल पूरा नहीं है। क्यों? अगर ये कहता कि घर से स्कूल गया, स्कूल से घर आया, गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो गया, तब तो हम निकाल लेते कि 240 किलोमीटर में 500 रुपए का पेट्रोल फूका तो भाई कितना रुपया लगा एक किलोमीटर में। लेकिन कह रहा है कि वो घरवा से मार्केट भी गया था, बाजार भी गया था कुछ लाने, तो उसकी दूरी नहीं पता है, तो पता करेंगे कैसे। पहले सवाल गलत है, इसमें दिया होना चाहिए, ठीक है। आप मान लीजिए कि घर से मार्केट की जो दूरी है वो 10 किलोमीटर है, हम इसलिए मान ले रहे हैं जिससे आसान हो जाए हल करना, 10 मान लें, जरूर मानना पड़ेगा भाई, नहीं तो दिया रहना चाहिए, ठीक है। तो तो इसका मतलब वो 10 किलोमीटर हमें और जा रहा है, यानी 250 किलोमीटर। कहाँ मिलेगी ऐसी गाड़ी, हमें भी दिला दो काठी कि 500 रुपये हम 250 किलोमीटर जाए, तो कितने रुपए का तेल लगा भाई साहब, रुपया और किलोमीटर। कह रहा है कि एक किलोमीटर की दूरी में औसतन कितने रुपया का तेल खर्चा हुआ, यानी पेट्रोल खर्चा हुआ। अच्छा एक छोटी सी बात समझो, इसको सब साइड कर दो, किनारे कर दो। मान लो कि वो 500 किलोमीटर, सॉरी 500 रुपया का ना, अगर वो 1000 किलोमीटर उसकी गाड़ी गई होती तो 1000 किलोमीटर गई होती जानते हो कितना होता? रुपया पांच सौ लगा और गाड़ी गई एक हजार किलोमीटर, तो भाग किससे करते? किससे? कह दो कि पांच सौ से हजार में भाग कर दें तो दो रुपया, नहीं, गाड़ी डबल जा रही। इसका मतलब हम रुपया को भाग करेंगे किलोमीटर से, ठीक है। यानी अगर पांच सौ रुपया में हजार किलोमीटर जाती तो हम ऐसे भाग करते, ऐसे भाग करते, ऐसे ऐसे चुप्पे चुप्पे काट के ऐसे एक बटा दो लिखते और ऐसे लिखते आधा, यानी भैया हो एक किलोमीटर में आधा रुपया खर्चा हुआ है। आधा रुपया का मतलब पचास पैसा, ठीक है। यानी हमें रुपया से भाग करना है किसमें? रुपया से भाग करना नहीं है, किलोमीटर से भाग करना है रुपया में, ठीक है। किलोमीटर से रुपया में भाग करना है। तो देखो वो ढाई सौ किलोमीटर गया था तो रुपया में क्या करेंगे, भाग करेंगे। यानी इसको ओवरऑल लिख दे रहा हूं, ज्यादा कहानी नहीं बना रहा हूं। ये कितना, दो रुपया, यानी एक किलोमीटर पे दो रुपया खर्चा हुआ है, ठीक है, समझ रहे हो? हम्म, चलो बढ़िया मस्त, कोई डाउट ना किसी को। चौथा सवाल पढ़ो ध्यान से प्यार से। कह रहा है कि आनंद अपने घर से ससुराल जाता है जिसमें पचास किलोमीटर कच्ची सड़क है, जिस पर गाड़ी की स्पीड तीस किलोमीटर प्रति घंटा है और तीस किलोमीटर की पक्की सड़क है। मान ली पचास किलोमीटर वाली कच्ची सड़क है और तीस किलोमीटर वाली कच्ची सड़क है, जिस पर गाड़ी का एवरेज स्पीड साठ किलोमीटर प्रति घंटे है। तो बताओ कि गाड़ी का कुल औसत, तो गाड़ी का कुल औसत ज्ञात कीजिए। गाड़ी का कुल औसत चाल पूछ सकते थे भैया, हाँ क्या चाल ना, हाँ और क्या ही करोगे। ये औसत गाड़ी का क्या निकलेगा, ऐसे हवा में थोड़ी निकलेगा। तो गाड़ी का क्या निकालना है, औसत, क्लियर। तो गाड़ी का औसत चाल, ठीक है, क्या ज्ञात करना भैया, एवरेज स्पीड। अंडरस्टैंडिंग हो रही ना सभी के? चलो औसत चाल ज्ञात कीजिए, एवरेज स्पीड। आओ बताता हूं कैसे। अब ये मत सोचना कि भैया पेपर में हम ऐसे कैसे क्वेश्चन बना लेंगे, पेपर में क्वेश्चन गलत नहीं आएगा, ठीक है। अगर गलत आ गया तो फिर आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। अंडरस्टैंडिंग सभी को हो रही ना एकदम मस्त। चले आगे, चलो देखो, आनंद अपने घर से ससुराल जाता है। भैया तुम और लोग जाते हो कहाँ, कहाँ जाता है? ससुराल। चलो समझ लेना ससुराल है वो, जिसमें पचास किलोमीटर की कच्ची सड़क है। और फिर पहले ये देखो कि दूरी तो कितना है, स्पीड छोड़ो, तीस किलोमीटर प्रति घंटा तथा तीस किलोमीटर पक्की सड़क है। यानी आनंद जो ब्याह करा है वो करा है अस्सी किलोमीटर दूर, हाँ जिससे कोई लफड़ा हो जल्दी भाग के ना जाए ना। हम्म नहीं तो मैं मायके चली जाऊँगी, तुम देखते रहियो। सुने हो कि नहीं? चलो तो नहीं जाएगी मायके जल्दी से, क्योंकि अस्सी किलोमीटर पैदल जा ही नहीं पाएगी। और आनंद ले, आनंद लेके जाएँगे नहीं, आनंद हमारे दोस्त हैं, वो बैठ के मुस्कुरा रहे हैं। चलो, बात हो रही भाभी जी की। तो आओ चलो देखो, दूरी कितना अस्सी किलोमीटर। औसत चाल पूछ रहा है तो चाल बराबर दूरी बटा समय, चाल बराबर दूरी बटा समय। तो आप लिखोगे औसत चाल, क्या लिखोगे? औसत चाल बराबर कुल दूरी बटा कुल समय। जानते हो ना, औसत वही तो होता है ना, टोटल नंबर ऑफ कितना, जो कुछ भी है, और टोटल वो कितनी संख्या में है। तो कुल दूरी कितना है भाई साहब? कुल दूरी अस्सी किलोमीटर है। चाल बराबर दूरी बटा समय ना, समय कितना लगा? समय ये लग रहा है कहाँ, देखो पचास किलोमीटर की कच्ची सड़क है जिस पर गाड़ी का एवरेज तीस किलोमीटर प्रति घंटा है। ए भैया तो मामला बड़ा किचकिच होएगा, कटने वाला है नहीं। आओ देखें समय कितना लगा, बिना समय के तो औसत ना निकलेगा। तो पचास किलोमीटर जो गाड़ी गई वो तीस किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से गई, मतलब पचास बटा तीस, ठीक है, ये समय लगेगा इसमें। तुम्हें पता है कि नहीं भाई, पचास की स्पीड में, जैसे एक मिनट के लिए समझो, अगर ये जो किलोमीटर दूरी है वो मान लो कि साठ किलोमीटर कच्ची सड़क होती, साठ किलोमीटर कच्ची सड़क होती, तीस के एवरेज से अगर ये गाड़ी चलाते तो दो घंटा लगता। बोलो ईमानदारी से बताओ, अगर कच्ची सड़क साठ किलोमीटर होती और गाड़ी की स्पीड तीस किलोमीटर प्रति घंटा होती, इसका मतलब प्रति घंटा यानी एक किल, एक घंटा में तीस किलोमीटर, तो दो घंटा में साठ किलोमीटर बात बन जाती। लेकिन पचास है तो पचास है तो कैसे होगा? पचास है तो इसका मतलब वही आएगा, भाग करोगे, कटेगा नहीं डायरेक्ट, ठीक है। तो ये समय है पांच बटा तीन। अच्छा एक काम ना मैं करूं, आप लोग ये मत कहना ऐसे काहे कर दिए, क्योंकि बेसिक पढ़ रहे हो, आपको आसानी से आ जाए, इसलिए मैं इसको थोड़ा सा आसान कर दूं। आसान क्या, उसको ऐसा कर दो कि कट जाए वो। हम्म बदल दूंगी नहीं, क्या कह रहे हो? अच्छा नहीं बदलूंगा, नहीं तुम लोग कहोगे अपना सवाल बना लेते हैं अपने हिसाब से, है ना। चलो लगाता हूं। तो ये पांच बटा तीन घंटे क्या हो गया, टाइम हो गया। दूसरे में तीस किलोमीटर पक्की सड़क है जिस पर गाड़ी की स्पीड साठ किलोमीटर प्रति घंटे है, तो तीस किलोमीटर सड़क है, स्पीड साठ किलोमीटर प्रति घंटे, यानी एक घंटे में गाड़ी जा रही साठ किलोमीटर, और दूरी क्या है पक्की सड़क केवल तीस किलोमीटर है, मतलब आधे घंटे लगेंगे। आधा घंटा मतलब एक बटा दो घंटे, है ना, एक बटा दो मतलब आधा। ऐसे इनको हल करो, पांच बटा तीन में एक बटा दो जोड़ो, जो भी है वही समय आएगा, और सब ये घंटे में आएगा।
आवाज़ तो नहीं रिपीट हो रही ना पीछे से यार, नहीं खराब खराब हो जाए। थोड़ा रुकना बंद करके आता हूँ यार, पीछे कुछ चल रहा है, रुको एक सेकंड।
चलो कॉलम बनाओ। हाँ, ऐसे बनाओ। ये मार्कर मुझे लग रहा है बहुत ज़्यादा।
चलो देखो, तो कितना आया था? पाँच बटा तीन और एक बटा दो। जोड़ लो भैया, जोड़ लो फटाफट। भिन्न का जोड़ना तुम्हें आता, पहले सिखाया हूँ। ये पाँच दूना दस, धन ये तीन और ये तीन दूना छः, आएगा तेरह बटा छः। कितना आएगा? तेरह बटा छः। इनको हल करो, दशमलव ले जाना पड़ेगा गुरु, बिना दशमलव काम नहीं बनेगा। कैसे जाएगा, कितना जाएगा? सही है, देखो एक बार सही जोड़ा है। दो पंचे दस, तीन एक कम तीन, तीन दूना छः, ठीक है। और तेरह में भाग करो छः से, छः दूना बारह, घटाओगे एक आएगा, ऊपर दशमलव बढ़ाओ, जीरो उतार लो, छः कम छः, घटाओगे चार आएगा। अब ध्यान से देखो, छः दूना बारह, घटाने पर एक आया, ऊपर से जीरो उतार लिया दशमलव बढ़ा के। अब छः एक कम छः, घटाने पर चार आया, फिर दशमलव बढ़ाया था, जीरो फिर से उतार लो, तो छः छः छत्तीस, छः सत्ते बयालीस, छः छः छत्तीस, मान लो समथिंग इतना आ गया दशमलव। देखो मामला उलझ जा रहा है, उलझ इसलिए जा रहा है यार कि ये हल करना फिर काफी लंबा हो जाएगा, और ऐसे सवाल में कभी ऐसी कंडीशन आएगी नहीं। जो आएगा वो एक पूर्ण संख्या आनी चाहिए जिससे आसानी से आ जाए, ठीक है। अब ये जो लफड़ा हो गया तिकड़म ना, या फिर चलो मैं तुम्हें आंसर तो निकाल के दिखाऊंगा, जाने दो। चलो तेरह बटा छः आया था, इनको तेरह बटा छः करो। ये क्या है? ये है समय, इतने घंटे, ठीक है। अब हमें इनको भाग करना आपस में। देखो भाई ये तो दोनों परानी है, हरा वाला भिन्न में है, ये भिन्न में नहीं था, तो हम इसको क्या करेंगे, हल करने का एक तरीका है, जानते हो क्या? हल करने का एक तरीका है कि हम इसको भी भिन्न में बना दें। ये देखो भिन्न में ये भी बन गया, बन गया, ठीक है। आ, ऐसी कंडीशन पे अब क्या हुआ, बाहर बाहर का गुणा, अंदर अंदर का गुणा, बचपन में यही सिखाया था मैं आपको, ऐसे ही करेंगे फिर ये ऐसे, ठीक है। तो ये आंसर आ रहा है अब अस्सी गुणे छः और ये तेरह बटे एक यानी तेरह, गुणा कर लो और छः अठे अड़तालीस, चार सौ अस्सी बटा तेरह, यही उत्तर आएगा। यही औसत चाल है, किलोमीटर प्रति घंटे भाग दे लेना, ठीक है, दशमलव में आएगा जो आएगा। बात समझ में आई? बस ऐसे ही होता है, बाकी ये ऐसी कंडीशन उलझेगा नहीं सवाल, ठीक है। अगर वो साठ हो जाता, कट जाता आराम से, ये भी आधा आया था, बात बन जाती। चलो अगला पांचवा बताओ, आज के इस सेशन का इसका लास्ट सवाल, इसके बाद आगे जो पढ़ेंगे अगली क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है भैया। चलो नेक्स्ट में, बढ़िया मस्त जबरदस्त, कोई डाउट ना किसी को?
चलो ठीक है, बढ़िया चल रहा है, मस्त। आओ, कह रहा सुबह में एक किसान है, उसने अपने ट्रैक्टर में पाँच लीटर डीजल डलवाया और पेट्रोल टैंक से अपने खेत 45 किलोमीटर तथा अपने खेत से उतना ही दूरी पर उसका घर 45 किलोमीटर तथा शेष 110 किलोमीटर बाजार से खाद लाने के लिए गया। देखो डीजल भी मिलता है पेट्रोल पंप पे, लेकिन उसका नाम हमेशा पेट्रोल पंप रखा जाता है। क्यों? क्योंकि पेट्रोल की कीमत हमेशा डीजल से ज़्यादा होती है। तो याद रखना लाइफ में, अगर आपकी वैल्यू आपके पड़ोसी से ज़्यादा होगी तो नाम आपका ही होगा उस इलाके में हमेशा। इसलिए अपनी वैल्यू बढ़ाओ। रियलिटी है कि नहीं बताओ? पेट्रोल पंप पे पेट्रोल भी मिलता है, डीजल भी मिलता है। कभी तूने सुना है डीजल टैंक? डीजल पंप नहीं ना, पेट्रोल पंप पेट्रोल पंप, क्योंकि उसकी वैल्यू ज़्यादा है है ना? चलो, तो वैल्यू जिसका बढ़ता है उसी का नाम होता है। भाई पहले देखो किसान जो है ये कितना किलोमीटर टोटल तय करते हैं। पाँच लीटर डीजल डलवाया है, ठीक है, पैंतालीस किलोमीटर ये घर पे जा रहे हैं खेत, इतना दूर पे खेत है इनका, और फिर पैंतालीस पे लौट के भी आ रहे हैं, ठीक है, यानी टोटल नब्बे किलोमीटर तय हो रहा है, और फिर 110 किलोमीटर ये मार्केट चले जाते हैं, मतलब टोटल 200 किलोमीटर, और फिर वहीं पर डीजल हो गया खत्म। भैया ट्रैक्टर में डीजल डलता है, पेट्रोल नहीं डलता, जानते हो कि नहीं? जान लो। कह रहा है कि फिर ट्रैक्टर ने एक लीटर में कितनी दूरी तय की है, यानी 200 किलोमीटर गया है टोटल। पेट्रोल कितना था? पांच लीटर, सॉरी डीजल जो भी था पांच लीटर था, ठीक है। तो क्या लिखोगे आप? ऐसे लिखोगे, चूंकि पांच लीटर डीजल में तय की गई दूरी बराबर 200 किलोमीटर, इसलिए एक लीटर में तय की गई दूरी दो सौ बटा पांच, पांच चौक बीस, यानी चालीस किलोमीटर प्रति घंटे। कितना? चालीस किलोमीटर प्रति घंटे। एक लीटर, अरे प्रति घंटे नहीं, चालीस किलोमीटर ओनली, क्योंकि लीटर में कितना दूरी जाएगा वो निकालना है, चाल नहीं निकालना है, ठीक है, नो डाउट। तो मेरे साथ ही ये क्लास यहीं पे एंड होती है। और मैंने आपसे प्रॉमिस किया है कि जब तक अभी देखो इन बीच जब ये क्लास आप देख रहे हो, मैं हो सकता है कहीं और गया हूँ या कुछ भी बिजी हूँ, तो ये क्लास जो सीरीज अभी आ रही थोड़ी छोटी आएगी, तो डोंट वरी, आपको टेंशन नहीं लेना है, आपको सिर्फ पढ़ना है, ठीक है।
करो।
हाँ
पाँच ही लोग देखें ना।
बढ़िया, चलो ठीक है, बहुत बहुत थैंक यू आप सभी को दिल से धन्यवाद। लास्ट में चलते हुए ये बोलूँगा कि अगर आप वास्तव में गणित सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस सेशन को नहीं प्रत्येक वीडियो को लाइक करें, और एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। चैनल हर बार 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 रोज रोज सब्सक्राइब नहीं होता है, ठीक है।
कोई डाउट होता नीचे नंबर दिया गया है, उस पर आप अपने क्लास के बारे में इंक्वायरी ले सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि कम समय में आप बहुत अच्छे से सीखें एकदम बिंदास तरीके से और हमारे संपर्क में रहें, कुछ भी हो तो डायरेक्ट हमें फोन लगा दें या व्हाट्सअप मैसेज कर दें कि भाई चलो बताओ, तुम्हारी जिम्मेदारी है। ऐसी कंडीशन पे आने वाली 20 जुलाई से एक न्यू बैच आ रहा है जिसका नाम है आर्यभट्ट बैच। अगर आप चाहते हैं, इच्छुक हैं, तो इसमें डायरेक्ट पर्सनली मैं सपोर्ट करूंगा, आप इसे ज्वाइन करें। लेकिन मेरे भाई मैं हाथ जोड़ के एक चीज़ और कहूँगा कि आपका टारगेट सिर्फ ganit सीखना होना चाहिए। अगर आपका टारगेट ganit सीखना है, ganit में आपको कुछ भी नहीं आता, बिल्कुल ganit में गधा है, चाहे आप 45 साल के हैं, 45 साल के, 40, 40 साल के हैं, या 32 साल के, 33 साल के, 30 साल के, सिखाने की पूरी गारंटी है। ना उम्र की सीमा हो, ना जन्मों का हो बंधन, और प्यार करे जब कोई तो देखे उसे मन। एक आप बात सुने हो ना, तो बस वैसे यहाँ उम्र की कोई सीमा नहीं, बशर्ते आप सीखना चाहते हो, आपके अंदर चाहत हो, इच्छा हो, है ना, तो उसे हम बढ़ा सकते हैं। लेकिन जहां हो ही ना वहां, वहां मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। चलता हूँ फिर, ख्यालों में याद रखना और अगली क्लास के लिए इंतजार करना। ये क्लास प्रत्येक सप्ताह में 2 दिन होती है, मतलब मंडे ट्यूसडे, बट इस समय ये अगले 10 दिन तक हो सकता है रेगुलर आ जाए, मेरी कोशिश।